कैसे हो दोस्तों? PRABHAT KHABAR के कुछ PAWANDEEP के फ़ोटोज़ जो उनका वहाँ पे जिस तरीके से वेलकम हुआ और जो एक तरीके से उनका जो स्वागत था, जो सत्कार सम्मान जो था, वो बहुत ही बेहतरीन उसके कुछ फ़ोटोज़ देखने को मिले हैं। एंड उनका जो परफॉर्मेंस है Dhanbad की अगर मैं बात करूँ, अगर मैं सही हूँ तो वहीं पे हुआ था, बहुत ही बेहतरीन उनका परफॉर्मेंस था। उसके कुछ हाइलाइट्स भी देखने को मिले। हालाँकि मैंने इस शो के बारे में ऑलरेडी बातचीत करी है तो उसके बारे में हम बात नहीं करेंगे, बट समहाउ मुझे अभी भी लगता है कि इतना अच्छा फ़ैन क्लब होने के बावजूद भी PAWANDEEP एक अंडररेटेड बन के ही रह जाता है। Maybe there is a politics in Bollywood, ये कोई अभी बात छुपी नहीं है, आ, क्योंकि कभी-कभी लगता है कि भाई देखो इतने ज़्यादा कॉन्सर्ट्स हुए हैं, इवेंट्स हुए हैं, इतना सब कुछ होने के बाद भी इवन नेहा तो जिस तरीके से दिखाती है कि भाई मतलब PAWANDEEP की इतनी तारीफ भी करती है, क्या उसकी बॉलीवुड में कुछ भी पहचान नहीं कि एक मूवी में इसके लिए बात कर पाए? एक्चुअली नहीं करती है वो। बात ये है ना, जो पागल जैसे कुछ बोलते रहते ना, नेहादीप नेहादीप, अबे अगर नेहादीप होता ना तो PAWANDEEP अभी तक तीन चार फिल्मों में तो कर ही लेता काम, वो भी एज अ प्लेबैक सिंगर कर लेता। नेहा की क्या इतनी भी पहचान नहीं है क्या? नेहा को फिल्में, फिल्मों में सॉन्ग्स नहीं मिलते? एक से बढ़ के एक उतनी उसकी पहचान है, चाहे वो टी सीरीज से लेके टिप्स, जी म्यूज़िक से लेके सारेगामा, कितने तो यहाँ पे उसकी पहचान है। और क्या बोल रहे हो आप? तो देखो मुझे समहाउ फील होता है कि एक अच्छे टैलेंटेड सिंगर के साथ मे बी इनका खुद का जेलसी बुरा लगता है। अब देखो किस तरीके से सम्मान, मुंबई में मैंने रिसेंटली देखा था किस तरीके से फ़ैन क्लब्स, एक तो इवेंट था जहाँ पे एक्चुअली मैं वहाँ पे था, लेकिन दो तीन किलोमीटर दूर था वहाँ से, और वहाँ पे भी उसके पोस्टर्स लगे हुए थे उस इवेंट के। भाई है अच्छा क्रेज़, बट उतना सपोर्ट अंदर से नहीं है। आप समझो बात को, बेवजह का ये मत कहो कि ये उसका सेटिंग है, वरना PAWANDEEP बहुत आगे होता भाई। मतलब आज भी वो आगे है, बट उस मामले में बोल रहा हूँ कि बॉलीवुड में भी उसको मिले हुए रहते सॉन्ग्स। एनीवेज आपका क्या कहना है इसके बारे में ज़रूर बताइए, और आपने देखा या नहीं CONCERT?